इतना दर्द हो रहा है, पता नहीं क्यों सडनली ये स्टार्ट हुआ है और लगता है जैसे मुझे चक्कर आ रहे हैं और मैं बहुत कमज़ोर हो चुकी हूँ, बहुत वीक हो चुकी हूँ, इसको फीड नहीं करा पा रही हूँ, इतना पेन है, इतना पेन है ना, और ये बड़ा हो चुका। Hello my YouTube family, my new new friends, आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज की बात मैं आपको बताने जो जा रही हूँ ना कि मुझे क्या फील हो रहा है। आपको पता ही है सेकंड प्रेगनेंसी है। पहली जो मेरी प्रेगनेंसी थी वो जो मेरा बड़ा ऑपरेशन हुआ है, सी सेक्शन हुआ है, जिससे कि मुझे वीर पैदा हुआ था। एंड अभी उसको दो साल पूरे कंप्लीट नहीं हुए हैं, मार्च में दो साल होंगे। बर्तन वगैरह मांजती हूँ ना तो मेरी कमर में बहुत गंदे वाला दर्द होता है। मुझे ऐसा लगता है कि मैं जल्दी से बैठ जाऊं कि कमर बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगी, टूट जाएगी, इतना दर्द हो रहा है। पता नहीं क्यों सडनली ये स्टार्ट हुआ है। और उसके बाद रात को मुझे टांग में बहुत गंदे से पेन हुआ है। एक राइट वाली जो लेग होती है हमारी, उसमें इतना पेन हुआ ना रात मुझे, तो मैंने लिटरली ऐसे बैठ बैठ के दबाया है अपने पैर को कि ये थोड़ा ठीक हो, मुझे रिलैक्स मिले। ये तो मुझे पता चल गया है कि ये वाली जो प्रेगनेंसी है ना वो मेरी पहले वाली प्रेगनेंसी से बहुत टफ होने वाली है। पाँच या छः बजते हैं तो मेरे सर में इतना गंदा पेन होना स्टार्ट हो जाता है ना, हल्का हल्का होता है वो, लेकिन होता पूरे सर के अंदर है, घूमता रहता है। ऐसा लगता है जैसे मुझे चक्कर आ रहे हैं और मैं बहुत कमज़ोर हो चुकी हूँ, बहुत वीक हो चुकी हूँ, इस टाइप से मुझे हो रहा है। और दूसरा जो तीसरा लक्षण मेरे साथ हो रहा है वो ये हो रहा है कि जो पेट का हमारा ये वाला हिस्सा होता है ना, इस वाले हिस्से के अंदर मुझे बहुत ही ज़्यादा खिंचाव सा महसूस होता रहता है। ऐसा लगता है कि मुझे अर्ज होती है बाथरूम जाने की, बार बार वॉशरूम जाने की। दूसरा मेरे साथ हो रहा है कि ब्रेस्ट में टेंडरनेस बहुत है। जैसा आप स्टार्टिंग में जब पहले बच्चे को फीड कराते हो तो उस टाइम पे एक पेन होता है ना, दस पंद्रह दिन स्टार्टिंग में, जब हम स्टार्टिंग में फीड कराना स्टार्ट करते हैं तो वही वाला पेन दोबारा से आ गया है। एंड मैं वीर को फीड नहीं करा पा रही हूँ, इतना पेन है, इतना पेन है ना, और ये बड़ा हो चुका है अब, मतलब इक्कीस महीने का है, सो दांत वगैरह भी हैं इसके। <laughs> तो वो ना मुझे बहुत ज़्यादा इस टाइम इतनी ज़्यादा दिक्कत हो रही है ना कि मेरे को ऐसा लगता है कि मैं पता नहीं कहाँ चली जाऊँ, मुझे इतनी खिंच पड़ रही है ना, इतना ज़्यादा मेरे को पेन हो रहा है उस चीज़ के अंदर। और ऐसा लग रहा है कि हाय मैं इसको कैसे ये छुड़वाऊँ, क्योंकि ऊपर का तो ये सब खाता है, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि इसको छुड़वा दूँ, मैं एक मिनट के लिए भी इसको फीड नहीं करा पा रही हूँ, इतना पेन है। और कैसे छुड़वाऊँ कैसे ना छुड़वाऊँ मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे इसको करूँ मैं आगे, क्योंकि ये भी बच्चा है, इसका भी मैं कुछ छीनना नहीं चाहती, पर ऑलमोस्ट दो साल का होने ही वाला है, तीन महीने बाद दो साल का हो जाएगा। सो मुझे लगता है कि अभी बहुत है कि मैं अभी इसको छुड़वा देती हूँ फीड कराना, क्योंकि मुझसे नहीं हो पा रहा है, टू बी वेरी फ्रैंक बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा है। कैसे फीड कराऊँ इसको, कैसे ना कराऊँ, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है। सो जिसकी भी सेकेंड डिलीवरी हुई है आफ्टर बड़ा ऑपरेशन सी सेक्शन के बाद, तो आपको क्या क्या दिक्कतें आई थी मुझे ज़रूर बताना।
और अभी मैं यहाँ पे अकेले रहती हूँ क्योंकि मेरी मदर इन लॉ भी मेरे साथ नहीं रहते हैं और मेरी मम्मी भी इस टाइम पे बीमार है तो वो भी नहीं आ सकते। तो वीर के साथ ही सेकंड प्रेगनेंसी में आगे बढ़ना ना मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट होता जा रहा है क्योंकि ये छोटा है अभी, इसको उतारना चढ़ाना और क्या कहते हैं, कभी बेड पे से उतर रहा है, कभी चढ़ा रही हूँ तो उसमें जोर लग रहा है और बार बार जब सुसु पोटी करता है तब हम इसे, मैं इसे उठाती हूँ तब भी मुझे ऐसा लगता है कि पेट के निचले हिस्से में प्रेशर पड़ रहा है। तो वो चीज़ मुझे बहुत डरा रही है, लिटरली इतना डर लगता है ना, कभी कभी ऐसा लगता है कि मेरे पास कोई होना चाहिए। सो अभी मैंने अपनी सासू माँ से बात की है कि आप आ जाओ, वो भी जनवरी मिड में आएंगे, मतलब तेरह चौदह जनवरी के आसपास आएंगे, तब तक मेरा थर्ड मंथ स्टार्ट हो जाएगा। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कैसे मैं सब चीज़ों को लेके आगे बढ़ूँ, इसीलिए मैं अभी रेडी नहीं थी, बट अब हो गया है सो हो ही गया, अब इसको आगे कंटिन्यू तो करेंगे। लेकिन ये चीज़ें ना मुझे बहुत ज़्यादा प्रेशर दे रही हैं <laughs> क्योंकि सारा काम मुझ पे है, घर का भी सारा काम करना, बेबी को भी संभालना, फिर दूसरी प्रेगनेंसी भी आ गई जिसमें मैं वीडियोस भी बनाती हूँ ताकि मैं थोड़ा हेल्प कर सकूँ अपने परिवार को, थोड़ा गोपाल के साथ मिलजुल के हम लोग एक साथ चल सकें, क्योंकि अगर परिवार बढ़ता है तो ऑब्वियसली इनकम भी बढ़नी चाहिए। तो इसीलिए मैं अपनी वीडियोस भी बनाती हूँ। तो इतना ज़्यादा स्ट्रेस आ गया है ना, समझ में नहीं आ रहा कि कैसे चीज़ें आगे मेंटेन होंगी, बट जो भी होगा देखी जाएगी। अब तो वो कहावत तो है ना कि जब ओखली में सर दे लिया तो फिर मूसले होते हैं ना, उससे क्या डरना। तो अब तो जो हो रहा है सो हो ही रहा है, देखते हैं क्या होता है आगे, कैसे कैसे ग्रो होगा, आपको बताऊंगी। अभी मेरी फर्स्ट विजिट नहीं हुई है डॉक्टर पे, और जैसे ही मेरी डॉक्टर के साथ विजिट होगी, जो भी कुछ होगा वो भी मैं व्लॉग में आपको आगे अपडेट करती रहूँगी। बट आप लोगों से बस यही है कि मेरा साथ देना एंड मेरे साथ बने रहना, प्लीज़ व्लॉग्स में बीच में छोड़ के मत जाया करें, कमेंट में अपनी राय भी देते रहें और वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। मैं बहुत छोटे व्लॉग्स बनाती हूँ ताकि आप लोग बोर भी ना हो, तो इन व्लॉग्स को भी आप अगर पूरा नहीं देखोगे ना तो मुझे बहुत बुरा लगेगा, तो प्लीज़, हाँ जी एक मिनट, तो व्लॉग्स को पूरा देखना। एंड अभी मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। एंड अगर आपके साथ भी सेम लक्षण हो रहे हैं एंड आप भी प्रेग्नेंट है तो आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस सफ़र में आगे बढ़ें। तो अब मैं मिलूंगी आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।